मेरे पैरे जैस्वासियों, नमस्कार, मन की बात, यानि आपके साथ मिलने का एक शुब अवसर, और अपने परिवार जनों के साथ जब मिलते हैं, तो वो कितना सुखद होता है, कितना संतोसदाई होता है, मन की बात के द्वारा, आपसे मिलकर, मैं यही अनुभूती करता हू और आज तो हमारी साजा यात्रा का एक सो आठवा एपिसोड है, हमारी यहां एक सो आठ अंका महत्व, उसकी पवित्रता, एक गहन अध्यान का विशा है, माला में एक सो आठ मन के, एक सो आठ बार जब, एक सो आठ दिव्यक्षेत्रा, मंदिरों में एक सो आठ सीधिया, ए 108 का ये अंक असीम आस्था से जुड़ा हुआ है इसलिए मन की बात का 108 वा एपिसोड मेरे लिए और खास हो गया है इन 108 एपिसोड में हमने जन भागीदारी के कितने ही उधारण देखे हैं उनसे प्रेरणा पाई है अब इस पड़ाव पर पहुँचने के बाद हमें नए सिरे से नई उर्जा के साथ और तेज गती से बढ़ने का संकल्प लेना है और ये कितना सुखत संयोग है कि कल का सुर्योदय 2024 का प्रतम सुर्योदय होगा हम वर्स 2024 में प्रवेश कर चुके होंगे आप सभी को 2024 की बहुत बहुत शुप पामना है साथियों मन की बात सुनने वाले कई लोगों ने मुझे पत्र लिख कर अपने यादगार पल साजा किये हैं 140 करोड भारतियों की ताकत है कि इस वर्ष हमारे देश ने कई विशेश उपलब्दिय हासिल की है इसी साल नारीश शक्ती बंदन अधिनियम पास हुआ जिसकी प्रतिक्षा बरसों से थी बहुत सारे लोगों ने पत्र लिख कर भारत के पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनने पर खुशी जाहर की अनेक लोगों ने मुझे G20 समिट की सभलता याद दिलाई साथियों आज भारत का कोना कोना आत्म विश्वास से भरा हुआ है विक्सित भारत की भावना से आत्म निर्भरता की भावना से ओत्प्रोत है 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार ने इस साबित किया कि हर भारतिय वोकल फर लोकल के मंत्र को महत्पद दे रहा है साथियों आज भी कई लोग मुझे चंद्रयान तीन की सफलता को लेकर संदेश भेजते रहे हैं मुझे विश्वास है कि मेरी तरह आप भी हमारे वैज्यानी को और विशेश कर महिला वैज्यानी को को लेकर गर्व का अनुभव करते होंगे साथियों जम नाटू नाटू को अस्कर मिला तो पुरा देश खुसी से जूम उठा दे एलिफंट विश्परर्स को सम्मान की बात जब सुनी तो कौन खुश नहीं हुआ इनके माद्यम से दुनिया ने भारत के क्रियेटिविटी को देखा और परियावरान के साथ हमारे जुडाव को समझा इस साल स्पोर्ट्स में भी हमारे एथलिटों ने जबर्जस प्रदर्शन किया एशियन गेम्स में हमारे खिलाडियों ने 107 और एशियन पेरा गेम्स में 111 मिडल जीते क्रिकेट वर्लकप में भारतिय खिलाडियों ने अपने प्रदर्शन से सप्पा दिल जीत लिया Under 19 T20 World Cup में हमारी महिला क्रिकेट टीम की जीत बहुत प्रेरित करने वाली हैं। कई खेलों में खिलाडियों के उपलब्दियों ने देश का नाम बढ़ाया। अब 2024 में पैरिस अलेंपिक का आयोजन होगा जिसके लिए पूरा देश अपने खिलाडियों का होसला बढ़ा रहा है। साथियों जब भी हमने मिलकर प्रयास किया हमारे देश की विकास यात्रा पर बहुत सकारात्मक प्रभाव हुआ। हमने आजादी के अमरुत महोसव और मेरी माकी मेरा देश ऐसे सफल अभियान का अनुभव किया। इसमें करोडों लोगों की भागीदारी के हम सब साक्षी हैं। सत्तर हजार अमरुत सरवारों का निर्मान भी हमारी सामोही को बलब्दी है। साथियों मेरा ये विश्वास रहा है कि जो देश इनोवेशन को महत्व नहीं देता उसका विकास रुख जाता है। भारत का इनोवेशन हब बनना इस बात का प्रतीक है कि हम रुकने वाले नहीं है। 2015 में हम ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 81 वे रैंक पर थे। आज हमारी रैंक 40 है। इस वर्ष भारत में फाइल होने वाले पेटेंट की संख्या जादा रही। जिन में करीब 60% डोमेस्टिक फंसके थे। Q.S. Asia University रैंकिंग में इस बार सबसे अधिक संख्या में भारती उनिवर्सिटी शामिल हुई है। अगर इन उपलब्दियों की लिस्ट बनाना शुरू करें तो एक कभी पूरी ही नहीं होगी। ये तो सिर्फ जनक है। भारत का सामर्थ कितना प्रभावी है। हमें देश की इन सफलताओं से, देश के लोगों की इन उपलब्दियों से प्रणा लेनी है, गर्व करना है, नए संकल्प लेने है। मैं एक बार फिर आप सब को 2024 की शुप कामनाई देता हूँ। मेरे परिवार जनों, हमने अभी भारत को लेकर हर तरब जो आशा और उच्छा है, उसकी चर्चा की ये आशा और उमीद बहुत अच्छी है। जब भारत विक्सिद होगा, तो इसका सबसे अधिक लाब युवाओं को ही होगा, लेकिन युवाओं को इसका लाब तब और ज्यादा मिलेगा, जब वो फिट होंगे। आज कल हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसिस के बारे में कितनी बाते होती हैं, ये हम सभी के लिए, खासकर युवाओं के लिए, ज्यादा चिंता की बात है। इस मन की बात के लिए मैंने आप सभी से फिट इंडिया से जुड़े इन्पुट भेजने का आगर किया था। आप लोगों ने जो रिस्पॉंस दिया, उसने मुझे उत्साह से भर दिया है। नमो एप पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्ट अप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं, उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चल्चा की है।